फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। जैसा कि कई बार होता है कि आप किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हों, किसी हॉस्पिटल, इंडस्ट्री, कॉलेजेस, रेलवे, इन जगहों पर आप जब काम कर रहे हैं या बैंकिंग सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो वहाँ सबसे पहले जो आप आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि, कि कितने स्टोरेज की ज़रूरत पड़ेगी, ये जो आपका पूरा सिस्टम लगेगा वो कितना स्टोरेज लेगा। लेकिन उस टाइम पर आप लोग आंसर नहीं दे पाते। उसके लिए कई सॉफ्टवेयर भी बने हुए हैं, लेकिन अलग-अलग कंपनी के जो कैमरे हैं वो अलग-अलग स्टोरेज लेते हैं। ऐसा क्यों होता है कि जब कैमरे उस सेम Resolution के हैं फिर भी स्टोरेज में क्यों डिफरेंस आता है, ये सब चीज़ों को आज हम डिटेल में जानेंगे। उसके लिए हमको कुछ बेसिक चीज़ें समझना ज़रूरी है, जिसको कि आज हम समझेंगे। सबसे पहले उन बेसिक चीज़ों को समझने के बाद आप मैनुअली भी स्टोरेज कैलकुलेशन कर पाएंगे, और जो आप मैनुअल स्टोरेज कैलकुलेशन करेंगे आपको सॉफ्टवेयर से भी वही कैलकुलेशन करने पर रिजल्ट सेम मिलेगा। मैं दोनों ही चीज़ें आज आपको प्रैक्टिकली शो करूंगा, क्योंकि कई लोग बोलते हैं कि सर आप प्रैक्टिकल नहीं शो करते हैं, तो दोनों ही चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकल करके कैलकुलेशन भी और सॉफ्ट मैनुअल कैलकुलेशन भी, सॉफ्टवेयर के थ्रू कैलकुलेशन भी, और DVR NVR में वो सेटिंग कैसे करते हैं वो सब भी आज मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। और यह भी बताऊंगा कि कई बार हाई Resolution के कैमरे लगाने पर, जैसे 4 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल के आप कैमरे लगा रहे हैं, लेकिन रिकॉर्डिंग में आपको वो रिजल्ट क्यों नहीं मिल रहा है, इन सब टॉपिक के बारे में डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले इस सब जानने के लिए आपको कुछ बेसिक चीज़ें जानना ज़रूरी है। जो भी टॉपिक हम इसमें कवर करेंगे, जो भी पॉइंट्स कवर करेंगे, वो सब चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो उसमें सबसे पहले हम जानेंगे बिट, बाइट्स और fps, इन तीनों के बारे में थोड़ा हम डिटेल में समझेंगे। उसके बाद हम रिलेशन क्या है बिट, बाइट, fps में वो जानेंगे। डाटा ट्रांसफ़र रेट जो होती है KBPS, MBPS, उसके बारे में जानेंगे। उसके बाद डाटा स्टोरेज जो हम GB, MB, TB में करते हैं वो जानेंगे। उसके बाद हम मैनुअल कैलकुलेशन सीखेंगे कि स्टोरेज कैलकुलेशन अगर हमको मैनुअली निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे। और उसके बाद जो हम मैनुअल कैलकुलेशन कर रहे हैं उसको हम सॉफ्टवेयर के थ्रू देखेंगे, क्योंकि कई कैलकुलेटर हैं, Dahua का है, cpplus का है, हिकविजन का है, या और भी कई कैमरों के कैलकुलेटर सॉफ्टवेयर हैं। लेकिन उस सॉफ्टवेयर से जो रिज़ल्ट आएगा वही रिज़ल्ट आपको मैनुअल कैलकुलेशन से कैसे आता है वो मैं सिखाऊंगा। ये आपको पूरे यूट्यूब पर किसी भी चैनल पर नहीं मिलेगा।
इसलिए आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे उनको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। तो चलिए अब बढ़ते हैं, हम पहले सबसे पहले मैनुअल कैलकुलेशन सीखते हैं, उसके बाद फिर हम कैलकुलेशन जो है सीखेंगे सॉफ्टवेयर के थ्रू कैसे करना है और उसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे। और स्क्रीन NVR और कैमरे में स्क्रीन पर भी मैं सेटिंग शो करूंगा कि ये सेटिंग कैसे करना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पहले सबसे पहले मैनुअल कैलकुलेशन को हम देखते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैनुअल कैलकुलेशन को हम लोग सीखते हैं। उससे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें जान लेते हैं, जैसे one byte equal to eight bits होता है। डाटा ट्रांसफ़र रेट हम जान लेते हैं। डाटा ट्रांसफ़र रेट जो आप देखते होंगे K B P S, M B P S, G B P S ये होता है। यहाँ आपको क्लियर कर दूं, के बी पी एस जो होता है किलो बिट्स पर सेकेंड है, इसको आप बाइट्स मत समझिए। M B P S mega bits per second है और G B P S giga bits per second है। दूसरा जो होता है डाटा स्टोरेज, इसको आप के बी, एम बी, जी बी या टी बी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप देख लीजिए ऊपर जो मैंने सिंबल रिप्रेजेंट किए हैं वो स्मॉल में है और नीचे जो मैंने सिंबल रिप्रेजेंट किए हैं वो कैपिटल में लिखे हुए हैं। तो यहाँ से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं डाटा ट्रांसफ़र रेट को स्मॉल लेटर्स में और डाटा स्टोरेज को कैपिटल लेटर्स में मेंशन किया गया है। अब हम एक एग्जांपल लेते हैं। टू एम पी का कोई भी ip camera है, आपको जो fps है ये 25 है, इस पर आपको रिकॉर्डिंग करनी है और जो बिट रेट है 2048 है, या आप कह लीजिए टू एम बी पी एस है या थ्री एम बी पी एस है। हम पहले ले लेते हैं थ्री एम बी पी एस की कैलकुलेशन एक ले लेते हैं।
और एक कैलकुलेशन ये टू एम बी पी एस की और एक कैलकुलेशन हम करते हैं थ्री एम बी पी एस पर। दोनों पर ही हम कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं टू एम बी पी एस के लिए। इसको आप टू एम बी पर सेकेंड जो है इसको आप निकाल लीजिए पर डे का कितना होगा। तो आपको जैसे वन डे में आप सेकेंड्स पहले निकाल लीजिए, eighty four thousand six hundred seconds आएगा, ये आप निकाल लीजिए। Twenty four hours sixty minute और वन मिनट में सिक्सटी सेकेंड, तो आपको eighty four thousand six hundred आएगा। तो ये सेकेंड्स होगा। तो ये आपको पर डे का निकालना है तो आप two into eighty four thousand six hundred आप निकाल लीजिए। मल्टीप्लिकेशन में कुछ मिस्टेक हो गई, ये eighty six thousand four hundred आएगा। इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये पर डे का आपका आ जाएगा कंजम्पशन एम बी पर डे। ये मेगा बिट्स है, आप इसको मेगा बिट्स आप इसको मेगा बाइट्स में चेंज कर लीजिए। मेगा बाइट्स में चेंज करने के लिए आप इसको एट से डिवाइड कीजिए, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, one byte equal to eight bit होगा। आप एट से इसको डिवाइड कीजिए तो ये आपका आ जाएगा twenty one thousand six hundred megabyte per day. अब आप इसको जीबी में कैलकुलेट कर लीजिए। जीबी में कैलकुलेट करने के लिए आप इसको डिवाइड कर दीजिए एक हज़ार चौबीस से जीबी पर डे, तो ये आपका आएगा twenty one point zero nine three G B per day. ये मैंने आपको बताया।
तो अब हम टू एम पी कैमरे के लिए ही थ्री एम बी पी एस के डाटा के लिए कैलकुलेशन करते हैं। स्टोरेज आपका कितना लेगा, three M B P S equal to eighty six thousand four hundred seconds into three equal to ये आएगा आपका two lakh fifty nine thousand two hundred M B per day. आप ये देख रहे होंगे मैंने इसको स्मॉल में लिखा है तो ये मेगाबिट्स है, आप इसको बाइट्स में कन्वर्ट कर लीजिए, मेगाबाइट, तो ये आ जाएगा आपका, डिवाइड कर दीजिए एट से, तो ये आपका आ जाएगा thirty two thousand four hundred M B per day जो आपका स्टोर होगा। अब आप इसको जीबी में कन्वर्ट कर लीजिए। जीबी में कन्वर्ट करने के लिए इसको आप वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर से आप डिवाइड कर दीजिए, तो ये आपका जीबी पर डे आएगा। यहाँ से आपको thirty one point six four GB per camera per day per day. आप इसके बाद आपके जितने भी कैमरे हैं कैमरा से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जितने भी डे का आपको चाहिए वो डे से आप निकाल लीजिए। इसके बाद मैं एक यहाँ पर एक लिस्ट भी और अटैच कर दे रहा हूँ, जिसमें आपको ये है कि two megapixel, three megapixel, four megapixel, eight megapixel, twelve megapixel, ये अगर कैमरे लगे हों तो इनको इसमें डाटा ट्रांसफ़र रेट क्या रखना चाहिए, कितने एम बी पी एस रखना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग आप जब चैनल पर जाएंगे तो वहाँ पर बिट रेट सिलेक्शन का ऑप्शन होता है, बिट रेट पर चैनल। तो आप NVR या कैमरे या DVR में जाकर आप बिट रेट पर चैनल सेलेक्ट कर सकते हैं। उ-, वहाँ पर जब आप सिलेक्शन करेंगे उसके बाद ही स्टोरेज में आपको ये सभी वेरिएशंस मिलेंगे। तो अब चलिए हम इसी कैलकुलेशन को सॉफ्टवेयर से देखते हैं कि अगर सीसीटीवी कैलकुलेटर है तो वहाँ से आप कैलकुलेशन करते हैं तो यही रिजल्ट कैसे आता है, क्योंकि कई बार सॉफ्टवेयर पे हम लोग कैलकुलेशन नहीं कर पाते, तो आप लोग वहाँ पे मैनुअली कैलकुलेशन कर सकते हैं। मैनुअल कर, कैलकुलेशन करने के लिए और आप स्क्रीन पर प्रैक्टिकल भी देख सकते हैं। प्रैक्टिकली जितना भी बिट रेट आप सिलेक्ट करते हैं, जिस पे आपको बेटर रिजल्ट मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर ले कर सकते हैं।
और एक अच्छी क्वालिटी के लिए मैंने आपको ऊपर स्क्रीन में अटैच कर दिया है, जिसमें आप Resolution 25 fps पर क्या बिट रेट होना चाहिए पर चैनल वो वो आप देख सकते हैं। प्रैक्टिकली आप जब ये बिट रेट सेलेक्ट करके किसी भी पर्टिकुलर चैनल पर रिकॉर्ड करेंगे तो आप देखेंगे कि एक अच्छा रिजल्ट मिल पा रहा है। बाकी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आप फिर इसमें बिट रेट बढ़ा सकते हैं और भी प्लस कर सकते हैं। ये बिट रेट जो है दिए हुए 25 fps पे हर एक DVR NVR में नहीं सपोर्ट करते हैं। उसके लिए जो DVR NVR है आपका वो इतनी बिट रेट पर वो सपोर्टेड होना चाहिए, तभी आपको बेटर रिजल्ट मिल पाएगा। कई बार आप लोग देखते हैं जैसे कैमराज में NVR का जब डिस्प्ले देखते हैं पिक्चर रुक के आ रही है, तो उन सब का भी रीज़न यही होता है बिट रेट और fps का सिलेक्शन में जो आपको प्रॉब्लम होती है। अगर आपने बिट रेट प्रॉपर सिलेक्शन नहीं किया है तो आपका इमेज भी रुक रुक कर आएंगी, बहुत ही लोकल पे देखेंगे तब भी आपका इमेज रुक रुक कर आएगा। तो इसलिए आप लोग को बिट रेट से और fps selection में विशेष ध्यान देना होगा। इसके बाद भी आप लोगों को कोई डाउट रह गया है तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर भी एक वीडियो डिटेल में बना दूंगा, कोई अलग से टॉपिक है तो उस पर भी। इसके साथ ही साथ आप लोगों को प्रैक्टिकल डेमो भी दिखाना था, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, इसलिए जो इसका आपको सॉफ्टवेयर से कैलकुलेशन देखना है वो एक मैं नेक्स्ट वीडियो बना दे रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो इसका पार्ट टू बना दे रहा हूँ। उस पार्ट टू में आपको मैं सॉफ्टवेयर पर कैलकुलेशन ये करके दिखा दूंगा, मोबाइल ऐप पर भी और लैपटॉप पर भी, दोनों पर भी।